StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, सोच के देखिए अगर आपकी कार या गाड़ी जो है वो घर के बाहर खड़ी है या फिर आप मार्केट गए हैं, आपने बाहर गाड़ी को खड़ा कर दिया है और आपको पता ही है कि आज के डेट में जो फास्टैग है गाड़ी में लगाना वो कंपलसरी हो गया है, क्योंकि जब भी आप किसी टोल से क्रॉस करें तो जो आपका पैसा है टोल का वो ऑटोमेटिकली अकाउंट से कट जाए। तो ये जो फास्टैग लगाया गया है, सोचिए अगर कोई ऐसा पर्सन आए और ये फास्टैग को स्कैन कर ले एक डिवाइस से और आपका पैसा ऑटोमेटिकली अकाउंट से कट जाए तो क्या होगा। तो जाहिर सी बात है एक बहुत बड़ा शौक लगेगा। तो क्या हुआ है कि कल से एक काफ़ी ज़्यादा वीडियो जो है वो वायरल हो रहा है और उसके अंदर बताया जा रहा है कि किस तरह से एक बच्चा आ रहा है, वो, वो यहाँ पर कार में लगे फास्टैग को स्कैन कर रहा है और पैसा कट जा रहा है। तो इस तरह का जो वीडियो है वो इतना ज़्यादा वायरल हो गया, फाइनली सरकार को आकर इसको लेकर एक्सप्लेनेशन देना पड़ा, पेटीएम को एक्सप्लेनेशन देना पड़ा। तो यहां पर हम इसको डिटेल से समझेंगे और साथ में देखेंगे ये जो फास्टैग है वो वर्क कैसे करता है और ये क्यों सिक्योर है वो भी मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर। जो पहला बैच था हमारा study iq का UPSC mains foundation pre plus mains, जिसमें आपकी पूरी तैयारी अच्छे से कराई जाएगी, ये काफी ज्यादा सक्सेस होने के बाद हमने सेकंड बैच को लॉन्च कर दिया है। और ध्यान रखिएगा ये जो सेकंड बैच है वो स्टार्ट हो रहा है फिफ्टींथ ऑफ जुलाई से और इसमें जो LIVE Classes होंगी वो मॉर्निंग में होंगी सुबह आठ बजे। तो अगर आप इसको Enrol करना चाहते हो, क्योंकि आपको पता होगा इसके अंदर nine hundred plus hours of live teaching, one to one mentorship, बहुत सारी चीजें हम प्रोवाइड कर रहे हैं काफी अफोर्डेबल रेट्स पर। यहां पर आप देख सकते हो जो पूरा कोर्स है जो कि 25,000 का है वो आपको सिर्फ 20,000 में मिल जाएगा अगर आप कोड इस्तेमाल करेंगे अंकित लाइव। और ये जो प्राइस है ये लगातार बढ़ते रहेंगे, तो जितना जल्दी हो आप इसको अवेल कर लीजिए क्योंकि प्राइस वो बढ़ते रहेंगे आगे आने वाले समय में। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उसके पहले सबसे ज़्यादा आपके लिए जानना जरूरी है कि फास्टैग होता क्या है। आपको पता है कि गाड़ी में जो फास्टैग है वो लगाया जाता है और कई बैंक जो है वो इशू कर सकते हैं, स्पेशली यहाँ पर अक्सर आप पेटीएम का ऐड देखते होंगे, और इसको चलाया जाता है NPCI के द्वारा। जो यूपीआई हो गया, रुपे कार्ड हो गया, ये सब कुछ NPCI national payment corporation of India देखती है, वो भी इसी के द्वारा चलाया जाता है। और ये क्या होता है कि आपकी गाड़ी में एक बार फिट हो जाता है और इलेक्ट्रॉनिक ऑटोमेटिकली जो टोल का कलेक्शन है वो स्मूथ तरीके से हो जाता है। ये प्रीपेड होता है, रिचार्जेबल होता है। मतलब मान लीजिए आपके पास पेटीएम से ये कनेक्टेड है तो पेटीएम में आपके पास जो पैसा होगा उससे ऑटोमेटिकली ये कटता रहेगा और 23 बैंक्स के द्वारा ये ऑपरेट किया जाता है। फास्टैग के अंदर आप देख सकते हो कई फीचर्स होते हैं, जैसे क्यूआर कोड भी आपको देखने को मिलेगा और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आपका एंटीना। एंटीना क्यों होता है इसके अंदर? क्योंकि जब आप टोल बूथ पर जाते हो तो वहां पर आरएफआईडी टेक्नोलॉजी के माध्यम से ये स्कैन कर लेता है। रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी के माध्यम से ये स्कैन कर लेता है और ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से जो पैसे हैं वो कट जाते हैं। लेकिन अभी क्या हो रहा है, अभी क्या हो रहा है कि आपने देखा होगा अक्सर इंटरनेट पर कुछ वीडियोस वगैरह आते रहते हैं। तो यहाँ पर एक वीडियो जो है लगातार ट्विटर पर, यूट्यूब पर हर जगह देखने को मिल रहा था। इस वीडियो के अंदर ये दिखाया गया, आपने देखा होगा कई बार जब आप ट्रैफिक लाइट पर जाते हो, स्पेशली दिल्ली या फिर कहीं किसी एरिया में, आपने ट्रैफिक लाइट पर अपनी गाड़ी रोकी तो वहाँ पर कई बार जो बेगर्स होते हैं, बच्चे होते हैं बेचारे, तो वो क्या करते हैं अचानक से आके आ, आकर आपका जो विंडशील्ड है, जो शीशा है, उसको साफ करने लगते हैं। तो यहाँ पर ये जो वीडियो दिखाया जा रहा था उसमें ये दिखाया कि एक बच्चा आता है और वो उसके हाथ में एक smart watch लगाया हुआ है। तो जब वो शीशा साफ कर रहा है तो उसने अपने smart watch से जो, जो फास्टैग है उसको स्कैन कर लिया और इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा दिखाया जा रहा है कि देखिए ये स्कैन करने की वजह से आपका जो पैसा अकाउंट से कट जाएगा। लेकिन मैं आपको बता दूं ये जो वीडियो है वो पूरी तरह से फेक है। इनफैक्ट पेटीएम को भी इसको लेकर एक स्टेटमेंट जारी करना पड़ा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बच्चा है और ये ऊपर फास्टैग लगा हुआ है और यहाँ पर इसके हाथ में smart watch है और वो इसको स्कैन करके पैसा काट सकता है। ऐसा वीडियो के अंदर गलत गलत चीजें दिखाई जा रही थी। अब video spreading misinformation about Paytm FASTag that incorrectly shows a smart watch scanning FASTag. यहां पर पेटीएम ने बोला है कि it is completely safe and secure, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। इनफैक्ट ये जो पूरा वीडियो अगर आप देखोगे तो उसके अंदर जो लोग हैं वो वही बात कर रहे हैं और उस बच्चे से पूछ रहे हैं कि तुम्हारे हाथ में ये वॉच क्या है। तो जैसे ही एक पर्सन ने पूछा ये वॉच क्या है तो वो बच्चा वहां से भाग जाता है। तब उस वीडियो के अंदर जो पर्सन है वो एक्सप्लेन करता है कि देखिए आप सावधान रहिए और अगर ऐसा कुछ होता है तो मतलब आपके अकाउंट से पैसा कट जाएगा। लेकिन जैसा मैंने बताया दोस्तों ये गलत है। सिर्फ यही नहीं, आप देखिए सरकार की तरफ से NPCI उनको भी स्टेटमेंट जारी करना पड़ा और ये बोला उन्होंने please note that there are baseless and false videos circulating on social media. तो क्वेश्चन यहां पर यह है कि ये सेफ क्यों है, मतलब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि ये कंप्लीट सेफ है, इसका थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। देखिए हर एक जो टोल प्लाजा होता है वो अपने आप में एक यूनिक कोड दिया जाता है। पूरे देश भर में जो नेशनल हाईवे या आप देखते हो तो ये जो टोल प्लाजा होता है उसको एक यूनिक आईडी कोड दे दिया जाता है कि ये मान लो वन टू थ्री फोर या फिर जैसे भी अलग अलग कोड एलोकेट कर दिए जाते हैं हर एक टोल प्लाजा को। और ये जो टोल प्लाजा होता है वो एक बैंक के साथ कहीं ना कहीं पार्टनरशिप कर लेता है, ठीक है। यहां पर इसका एक एक्वायरर बैंक होता है, आईसीआईसीआई, एसबीआई जो भी कर सकते हैं वो, वो क्योंकि जब तक आप बैंक से कनेक्ट नहीं करोगे तो इनके पास पैसा कैसे कलेक्ट होगा। तो यहां पर एक बैंक होता है जिसके साथ ये पार्टनरशिप करता है हर एक टोल प्लाजा। और यहां पर अब क्या होता है कि दोनों के कॉम्बिनेशन से, क्योंकि इसका यूनिक कोड है, बैंक के साथ एक्वायर कर लिया, यहां पर जो कॉम्बिनेशन से जो पूरा एनईटीसी सिस्टम है वो वर्क करता है। एनईटीसी का मतलब ये हुआ नेशनल इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन, मतलब कि देश भर में जब हमने देखा कि गाड़ियों में यहां पर ऑटोमेटिकली टोल कलेक्शन होने लगा तो वो जो पूरा सिस्टम बनाया गया है उसी को हम कहते हैं national electronic toll collection system. तो होता क्या है कि ये सिस्टम के अंदर ये जो यूनिक कोड है जो, जो टोल, टोल हर एक टोल बूथ को दिया जाता है और जो बैंक हो गया, दोनों को कंबाइन करके ये पूरा सिस्टम चलाया जाता है ताकि जब गाड़ियां यहां से गुजरें तो टोल कलेक्शन हो सके। अब होता क्या है, एक और चीज यहां पर यह है कि जियो कोड से मैप किया जाता है, मतलब कि ये टोल एग्जैक्टली कहां पर है। अब मान लो इस टोल में ये जो पूरा सिस्टम लगा हुआ है फास्टैग का यहाँ पर, ताकि गाड़ी जब आती है तो स्कैन होता है, तो हो सकता है कि आप ये बोल सकते हो कि यहाँ से कोई पर्सन जो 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 सिस्टम है उसको उठाकर ले गया और कहीं और जाकर उसने स्कैन कर दिया। तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है, क्योंकि इसको जियो टैग भी किया जाता है, मतलब जो लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड के हिसाब से बताया जाता है कि ये जो टोल कलेक्शन होगा वो इसी जगह हो सकता है। अब ये टोल प्लाजा कहीं भागेगा तो है नहीं, वो तो यहीं रहेगा, तो जब भी गाड़ियां आएंगी तो यहीं पर टोल कलेक्शन हो सकता है, ऐसा नहीं कि कहीं और जाकर टोल कलेक्शन इसका कर लिया जाए। तो ये इसकी वजह से बताया जाता है कि कंप्लीटली सिक्योर है। इनफैक्ट इसके अलावा यह भी बताया गया है कि कोई भी ट्रांजैक्शन जब प्रोसेस होगा तो वहां पर टोल प्लाजा आईडी की आवश्यकता पड़ेगी। तो इस तरह के वीडियोस दिखाना और बताना कि देखिए कोई भी पर्सन आकर आपकी गाड़ी पर जो है डिवाइस लगाएगा और आपका पैसा अकाउंट से कट हो जाएगा, ये कंप्लीटली रॉन्ग है और ये फेक है। इसके अलावा आपको यह भी पता होगा कि इनबिल्ट सिक्योरिटी मैकेनिज्म इसके अंदर होता है कि जब भी आपका टोल कटे कटता है जो है गाड़ी का, तो आपके पास तुरंत मैसेज आ जाता है, यहाँ पर एसएमएस आ जाता है जिसमें टोल नेम लिखा होता है, ट्रांजैक्शन डेट लिखा होता है, ट्रांजैक्शन अमाउंट लिखा होता है, बैलेंस कितना बचा है, ये सब कुछ आपको उसके अंदर देखने को मिल जाएगा। और व्हीकल ओनर्स तो इनफैक्ट आप अगर चाहो तो एनएचएआई का जो वेबसाइट है वहां पर चेक भी कर सकते हैं कितना टोल है हर एक प्लाजा का, राइट। तो NPCI ने भी यही चीज कहा यहां पर कि ये जो बताया जा रहा है वीडियो के अंदर ये गलत है, क्योंकि पर्सन टू मर्चेंट ही ट्रांजैक्शन होता है, पी टू पी ट्रांजैक्शन नहीं होता। पी टू पी क्या है, जैसे आप आज के डेट में देखते होगे आप पेटीएम से एक दूसरे पेटीएम के कस्टमर को आप दे सकते हो, राइट, ट्रांसफर करते हो ना अपने दोस्तों में, पेटीएम टू पेटीएम आपने ट्रांसफर कर दिया, तो ये पर्सन टू पर्सन है। लेकिन जो टोल प्लाजा वाला मैकेनिज्म है वो पर्सन टू पर्सन नहीं है, ये सिर्फ पर्सन टू मर्चेंट है। तो इसके लिए ये कहना कि कोई पर्सन आए और स्कैन कर ले, ये गलत होगा। और NPCI ने यह भी कहा no transactions can be executed through open internet connectivity. कोई भी आता है और इंटरनेट कनेक्टिविटी कहीं पर भी हो, वो सब कुछ सिक्योर होता है, टोल प्लाजा पर कनेक्टेड होती हैं चीजें, तभी वहां पर टोल कलेक्ट होता है गाड़ी में से, ऐसा नहीं है कि ऑटोमेटिकली कहीं से कुछ भी हो जाएगा। तो NPCI ने यह वार्निंग दिया और ये कहा कि आप इसके चक्कर में मत पड़िए, ये पूरी तरह से गलत है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, एक छोटा सा वीडियो था, बट बट एक जो पूरा मैकेनिज्म है वो हमें समझने की आवश्यकता है कि ये किस तरह से चीजें चलती हैं। चलिए जाने से पहले, क्योंकि हम टोल वगैरह की बात कर रहे हैं, आने जाने की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर बकिंघम कैनाल, ये एक नेशनल वाटर वे है भारत के अंदर। क्या बता सकते हो it is a canal running from where to where? ठीक है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास बहुत अच्छा मौका है कि हमारा जो LIVE Foundation Batch है, क्योंकि सब कुछ लाइव पढ़ाया जा रहा है, आपके कोई डाउट्स हैं वो ले सकते हो। ध्यान रखिएगा ये प्राइसेस लगातार बढ़ेंगे, तो जितना जल्दी आप इस Batch को ज्वाइन करना है वो आप कर सकते हैं। और Batch आपको पता ही है कि ये फिफ्टींथ जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। तो जल्द से जल्द इसको अवेल करिए, यूज़ करिएगा कोड अंकित लाइव ताकि आपको ये ऑफर मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।